प्रिय बच्चे, आज हम लोग पढ़ेंगे वृत्त से संबंधित वृत्त यानी सर्किल। जो कमजोर छात्र हैं उनके लिए एक विशेष न्यू लकी कोचिंग सेंटर से अनिल गुरुजी एक वीडियो बना रहे हैं। कृपया जिनको समझ में ना आए वो एक बार जरूर देख ले। दिया गया है कि वृत्त दिया गया है इसमें कि यदि वृत्त की त्रिज्या सात सेमी है तो वृत्त का क्षेत्रफल और परिधि ज्ञात करें। अब कमजोर छात्र होते हैं उनको पहले तो फॉर्मूला याद नहीं होगा कि क्षेत्रफल क्या कहलाता है, परिधि क्या कहलाता है। पहले इसके बारे में हम लोग जानेंगे परिधि किसको कहा गया, परिधि क्या है और कैसे है। तो एक पहले हम वृत्त बनाएंगे और एक हम यहाँ वृत्त बना लेते हैं। एक वृत्त बना लिया गया और देखा गया कि वृत्त जो है किसको परिधि कहा जाता है। तो ये हमारा वृत्त को ये हम परिधि कहते हैं, परिधि, ठीक। इसके बाद जो ये बीच में जो होता है, ये बीच पूरा सर्किल होता है, ये इसको बोलते हैं क्षेत्रफल। क्षेत्रफल हो गया, इतना हो गया। अब इसके बाद हम लोग को बोलते हैं बीच में, सबसे बीच को इसको बोलते हैं केंद्र, इसको बोलते हैं केंद्र, केंद्र हो गया। और कहता है कि इस परिधि से और इस परिधि तक जो खींच देता है रेखा, यानी ए से बी तक खींच दिया गया, इसको बोलते हैं हम लोग व्यास। इसको बोलते हैं बुच्ची? व्यास। समझ में आ रहा है ना? इसको बोलते हैं हम लोग व्यास। यानी हम बोलते हैं इसको हम कहते हैं ओ केंद्र भी कह सकते हैं। कोई दिक्कत? इतना तो समझ में आ रहा है ना कि कोई दिक्कत है इसमें? अच्छा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? व्यास। यानी हम यहाँ बगल में लिख सकते हैं कि यानी कि व्यास, यानी लिख देंगे कि ए बी बराबर डी, यानी हमारा व्यास है, व्यास, ठीक। और ये यहां से यहां तक ले लेंगे, ओ और बी ले लेंगे, हमारा हो जाएगा, इसको बोलते हैं आर। इसको क्या बोलते हैं? आर। आर मतलब त्रिज्या। ये हमारा हो गया, क्या हो गया? त्रिज्या। बोलो बच्ची, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम तो बोलो कि नहीं कि हमको यहाँ प्रॉब्लम हो रहा है कि किसको त्रिज्या कहते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या कहते हैं। मान लो कि ऐसे कोई खींच दिया, तो अब मान लो कि यहाँ से खींच कह दिया कि यहाँ डी हो गया, तो अब पूछेगा कोई कि ओ डी क्या है, क्या बताएंगे हम लोग इसको, क्या बताएंगे? ओडी क्या है, एक त्रिज्या हो गया, चूंकि केंद्र से परिधि पर है। अब केंद्र से किसी जगह हम खींचेंगे वो त्रिज्या होगा, केंद्र से किसी जगह हम लोग खींचेंगे, जैसे खींचेंगे वैसे खींचेंगे, वो क्या हो जाएगा, व्यास से कहलाएगा। ठीक, अब मान लो कोई ऐसे खींच दिया तो कह दिया कि इसको मानते हैं ई, आ इसको मानते हैं एफ। अब पूछेगा कि ई एफ क्या है, तो क्या कहेंगे इसको, इसको क्या कहेंगे, व्यास है। चूंकि ये भी क्या है, व्यास है। कोई दिक्कत? ये भी देखो जी त्रिज्या हो गया आर, ये भी डी हो गया व्यास। ठीक, ये चीज बताया जाता है। अब रह गया कि वृत्त जब हम बनाते हैं तो वृत्त में कुछ ऐसा भी होता है जो केंद्र से हटकर, केंद्र से हटकर जो परिधि से परिधि को मिलाया जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जीवा। उसको क्या बोलेंगे हम लोग, जीवा। देखिए यहां से यहां तक ऐसे मिला दीजिए, इसको मिटा देते हैं। अब देखिए ये मिट गया, इसको मिटा दीजिए, ठीक, इसको हटा दीजिए यहां से। अब यहां से यहां तक इसको मिला दीजिए, यानी ए से ए न रखिए, यहां पर, यहां पर लिखिए एम और एन, ये मिल गया। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, इसको त्रिज्या कहेंगे? नहीं, इसको क्या बोलेंगे, जीवा। इसको क्या बोलेंगे, जीवा। क्या कहेंगे, जीवा। ठीक, अब होता है इतना तो हो गया। कभी कभी कहता है कि वृत्त की त्रिज्या सात सेमी दिया है और मान लिया कि यहां दे दिएगा व्यास। अब यहां मान लिया वृत्त की त्रिज्या के जगह यहां हम लोग को व्यास दे दिया जाए चौदह सेमी चाहे सात सेमी, तो समस्या हो जाएगी। तो अब सोचिएगा कि व्यास निकालना है तो समस्या हो जाएगी। तो व्यास निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, यानी कि हम लिखेंगे आर बराबर डी बाई टू, लिखेंगे डी बाई टू, यानी हमारा क्या निकल जाएगा, व्यास। बात समझ में आ रहा है ना? तो हमारा क्या निकलेगा, व्यास। अब इतना जिनको समझ में आ जाएगा तो वृत्त में किसी तरह क्वेश्चन पूछा जाए, वो व्यास पूछा जाए या क्षेत्रफल पूछा जाए या परिधि पूछा जाए, तो ये तुरंत मेथड बनकर तैयार हो जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब रह गया क्या बात है इसमें, आपको क्या इसमें बात जरूरी है, सबसे जरूरी आपको जानना है कि भैया इसमें से त्रिज्या कौन है और कहां से कहां तक त्रिज्या ले सकते हैं। तो केंद्र से वृत्त पर त्रिज्या बोलेंगे, अरे हम केंद्र से यहां से यहां तक ऐसे खींच दिए, इसको क्या बोलेंगे, त्रिज्या नहीं बोलेंगे। अब त्रिज्या हो गया। अब मेन पॉइंट आइए मैथ पर। अब आते हैं मैथ क्या है इसमें, देखिए अब देखिए इतना मेन बेस हो गया। अब आइए मैथ पर। अब मैथ पर आइएगा तो हम वृत्त बना लेते हैं।
देखिए वृत्त है, इसमें पहला मेन बेस है। आप पहले मेन बेस घर पर जाकर देखिएगा क्या चीज है, कैसे मैथ बनेगा। इसके बाद काल हम लोग पुनः करेंगे इसको। देखिए ये जो वृत्त हो गया ऐसे, तो यह केंद्र हो गया वो हमारा हो गया ए, हाई हमारा त्रिज्या कितना हो गया सात हो गया ना। अब छोटा छोटा बच्चे हैं, सेवन एट क्लास के बच्चे लोग होते हैं या 9th के बच्चे लोग होते हैं जिनका बेस मजबूत नहीं है, तो क्या करते हैं, घबरा जाते हैं। तो पहले सूत्र याद होना चाहिए। <coughs> हम लिखेंगे <coughs> वृत्त का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, क्या हो गया पाई आर स्क्वायर, पाई आर स्क्वायर हो गया कि नहीं हो गया। अब पूछा जाए कि वृत्त की, की ये त्रिज्या दिया है, तो अब पूछते हैं हम कि पाई के मान कितना होता है, बाईस बटा सात।
बाईस बटा सात।
वेरी गुड, बहुत अच्छा। यानी एक लड़की बताई कि पाई का मान सर बाईस बटा में सात होता है। देखिए समझ में आ रहा है इसको। तो अब बाईस बटा यहाँ सात रहे। अब ये भी होता है पाई के मान तीन गो होता है, डिग्री में अलग हो जाएगा, ऐसे डिग्री में दे देंगे पाई का मान तो एक सौ अस्सी हो जाएगा। ऐसे केवल पाई का मान पूछेगा तो हमारा क्या हो जाएगा, यह मान अलग हो जाएगा। तीन गो पाई का मान होता है और तीनों पाई का मान अलग अलग रखा जाता है। सबसे पॉपुलर हम लोग को पाई का मान इसी को रखकर हम लोग बनाते हैं। इसको नहीं कहेगा तो हम रखेंगे। आदि कहता है तीनों में से एगो कोनो कहता है, ये तीनों में से कहेगा, लेकिन हाई नहीं कहेगा तो ही रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ क्या लिखेंगे हम लोग, बाईस बटा सात, और इसके मतलब है आर के मतलब स्क्वायर है, तो इसके मतलब कब बार लिखेंगे, एक बार, कब बार लिखेंगे, दो बार लिखेंगे। क्या लिखेंगे, दो बार, यानी सात गुणे सात हो गया। सात सात क्या हो जाएगा हमारा, कट जाएगा।
कट जाएगा।
सात सात कट गया कि नहीं कट गया, यानी बाईस गुणे सात ये हो गया। अब इसको हम गुणा करें तो कितना आ जाएगा ये, सात दिन चौदह के चार, सात चौदह के पंद्रह। इस सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा कि मीटर में आएगा,
सेंटीमीटर स्क्वायर।
काहे आ जाएगा भाई,
क्षेत्रफल
काहे भाई क्षेत्रफल भाई स्क्वायर में आ जाएगा इसका, क्या करना है, काहे आ जाएगा बताओ, पढ़ता नहीं है सब। देखिए कहा जाएगा, यहाँ दो गो सेंटीमीटर है, क्या है, यहाँ दो गो सेंटीमीटर है, तो इसलिए यहाँ दो गो सेंटीमीटर है तो यहाँ हम लोग सेंटीमीटर स्क्वायर कर देते हैं। ठीक, यहाँ हम लोग लिखते नहीं है, ऐसे लिखना चाहिए। ठीक, ऐसे लिखना चाहिए। आदि लिख भी सकते हैं, यहाँ सेंटीमीटर कर सकते हैं, यहाँ सेंटीमीटर कर सकते हैं, सेंटीमीटर सेंटीमीटर तो क्या हो गया, यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर कर सकते हैं। ठीक, ये सेंटीमीटर आ गया। अब अगला आता है, इसी पर आता है दूसरा सवाल है, परिधि पूछता है। तो अब पूछा जाता है इसमें कि वृत्त का परिधि, परिधि। तब पूछना चाहते हैं वृत्त की परिधि अभिमन्यु बताओ, टू पाई आर होता। बहुत बढ़िया, ये भी याद किया है। वृत्त की परिधि टू पाई आर, ये आर हो गया। वृत्त की परिधि क्या हो गया? टू पाई आर हो गया। जब टू पाई आर हो गया तो अब हम पूछेंगे, ये टू हो गया। अब पूछा जाएगा कि तुम बताओ बुची पाई का मान कितना होता है? ला ला ये देखा इनकर, देखा है अब ये पढ़ा तड़ी, देखा इनकर आठ क्लास में। आय दादा देखा ई खाली हंसत ऐसा लड़की आई पढ़त नहीं की सन। तो बाईस के बाद क्या बताए अभी? बाईस बटा सात, कुल हंसत ऐसन पढ़त नहीं की सन, खिलवाड़ करते ऐसन। बाईस बटा में सात, और आर का मान बुची कितना बोले गया दिया है? सात, सात दिया गया है ना। यहाँ क्या लिखेंगे? सात। यहाँ क्या लिखेंगे? सात। सात सात कट गया। अब सात सात कट गया तो हम क्या लिखेंगे? बचा हुआ है दो गुणे बाईस बराबर चौवालीस। अब बताइए श्यामा कि यहाँ पर सेंटीमीटर होगा कि मीटर होगा? क्या होगा? सेंटीमीटर स्क्वायर क्यों नहीं होगा भाई वो? चूंकि केवल त्रिज्या एक ही बार यहां लिखा गया है, दो बार नहीं लिखा गया है, इसलिए यहाँ क्या हो जाएगा? यहाँ सेंटीमीटर। बस आपको समझ में आ गया। और किसी के डाउट हो, समस्या हो तो ये हो गया, इसे अभी कॉस्टली चलता है। अब देखिए इसी पर हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। मान लिया जाए कि आपको दो त्रिज्या दे दे, दो त्रिज्या दे दे और उसको उलय कर दे, तो इसको भी इसी ढंग से निकाला जाएगा, जो कि डायरेक्ट भी निकल सकता है और अलग-अलग भी निकल सकता है और अलग-अलग करके घटा सकते हैं। बस आज के हम लोग वीडियो इतना ही तक देखेंगे। कल मेन बेस है छोटो और जिनको है, कल हम लोग इसके आगे डालेंगे। और क्या डालेंगे आगे बता देते हैं कि ये हमारा दो वृत्त है और इसके अंदर एक और वृत्त है और इसके अंदर एक और वृत्त है, ये तीन वृत्त है ना। यानी कि हम लोग देखेंगे कि एक वृत्त, दो वृत्त और तीन वृत्त, और तीनों वृत्त में हम लोग कैसे कैसे निकालेंगे और इसको बताया जाएगा। ठीक, अब कभी-कभी सवाल आएगा, दिया जाएगा कल, कल के लिए कि आपको परिधि, परिधि से त्रिज्या और क्षेत्रफल निकालना है, तो कल हम लोग इसको वीडियो पर डालेंगे।